हलो फ्रेंड्स आज का मेरा विशय है क्रिकेट और मैं आज क्रिकेट पर आपको कुछ सामान जानकारी देना चाहता हूं दोस्तो आज मैं आपनों के समझ क्रिकेट पर दस लाइन लेकर उपस्थित हुआ हूं मुझे विश्वास है कि ये लाइन आपको पसंद आएंगी तो आएए सुरू करते हैं अब फर्स्ट क्रिकेट दो टीमों के बीच गेंद और बल्ले से खेला जाने वाला एक खेल है खेल के प्रतेग टीम में ग्यारा खिलाडी होते हैं सेकेंड इस खेल की सुरुवात सिक्का उशाल कर की जाती है इसमें टास जितने वाला पच पहले गेंद बाजी करेगा या बल्ले बाजी या उसके उपर निर्भर रहता है थर्ड क्रिकेट में दोनों टीमों का उद्देश एक समान होता है वह गेंद बाजी करते समय बीपच को अधिक रन बनाने से रोगते हैं फोर गेंद को बल्ले से हिट करने वाली टीम को बैटिंग टीम तथा गेंद को फेकने वाली टीम को बालिंग टीम के नाम से जानते हैं 5. क्रिकेट खेल के मैदान में दो अमपायर खड़े रहते हैं जो खिलाडियों के बीच किसी भी प्रकार का विवाद नहों का उसे ध्यान रखते हैं 6. क्रिकेट मैच एक आयताकार छेतर फल पर खेला जाता है इसमें पिच की लंबाई 22 गज और चोड़ाई 10 फीट होती है 7. क्रिकेट एक बहुत प्रसिद खेल है इसे पूरी दुनिया में खेला जाता है या खेल खुले मैदान में खेला जाता है 8. क्रिकेट के कई प्रकार हैं जिनमें एक दिवसी क्रिकेट, टेस्ट मैच और टी-टुन्टी क्रिकेट आज के समय में बहुत अधिक प्रचलित है 9. क्रिकेट के खेल में जो भी टीम सबसे ज़्यादा रन बनाती है उसी टीम को खेल का बिजेता घोसित किया जाता है 10. क्रिकेट खेल का मुख्य उद्देश अधिक से अधिक रन बना कर जीत हासिल करना होता है दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि क्रिकेट पर दस्वाक आपको पसंद आएं होंगे तथा आप इसे भली भाद समझ गए होंगे दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवज़ करें आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद